लहसुन की खेती अगर आप तकनीकी रूप से करते हैं तो आप जो है लाखों रुपए आसानी से कमा सकते हैं। आज एक एकड़ क्षेत्रफल में आप लहसुन की खेती से कैसे आप लाखों रुपए कमाएँगे, इसकी जानकारी देंगे। सबसे पहले जैसे कि आप देख पा रहे हैं लहसुन की खेती, ये ग्यारह जो आज बिंदु हैं इन बिंदु पर चर्चा करेंगे। उपयुक्त जलवायु, कैसी जलवायु में आपको लहसुन की खेती करनी चाहिए, कहाँ पर आपका उपयुक्त जलवायु है। और दूसरा भूमि का चयन, भूमि का चयन कैसे करेंगे, भूमि के चयन में आप क्या विशेष ध्यान देंगे। नंबर तीन, उन्नतशील किस्मों पर बात करेंगे, उन्नतशील कौन कौन सी किस्में हैं जिसमें आप अधिक से अधिक उत्पादन ले सकते हैं। नंबर चार, उपयुक्त खाद उर्वरक, आपको कौन कौन से ऐसे पोषक तत्व तो ज़्यादा मात्रा में देने पड़ेंगे लहसुन की खेती में जिससे आपका उत्पादन अधिकतम हो सके। नंबर पाँच, बीज की बुआई का समय, बीज की बुआई का उपयुक्त समय क्या है जिससे कि आप जिस समय उपयुक्त समय में आप वो बीज की बुआई करके जो है आपका जो है रोग कीटों से भी बचा जा सकता है। तो निराई गुड़ाई, उसके बाद छठा नंबर, आप निराई गुड़ाई कितनी अधिक करनी चाहिए लहसुन की खेती में, इसकी बात करेंगे। सिंचाई, सिंचाई जो है आप कितनी सिंचाई करेंगे और कब कब करेंगे, इसके बारे में बात करेंगे। रोग और कीट नियंत्रण, आप रोग कीट नियंत्रण कैसे करेंगे अपने लहसुन की फसल में, पहले से कैसे कंट्रोल करेंगे। भंडारण, भंडारण इंपॉर्टेंट है, भंडारण पर चर्चा करेंगे क्योंकि भंडारण आप कैसे आप छः सात महीने तक जो है लहसुन को अपने कैसे आप उसमें सुरक्षित रख सकते हैं भंडारण में, इसकी चर्चा करेंगे। क्योंकि जब आप भंडारण सुरक्षित रख देंगे तो उसके बाद जो आप मार्केट में उसको बेचेंगे तो आपको अच्छे रेट मिलने वाले हैं उसके बाद बहुत। तो जब आप भंडारण करके जो है मार्केट में बेचेंगे उसके बाद छः सात महीने के बाद तो आपकी आय दुगनी होगी, तो आप लाखों रुपए कमा सकते हैं आसानी से, क्योंकि आपको जो है डबल इनकम मिलने वाली है। कमाई कितनी होगी टोटल एक एकड़ क्षेत्रफल से, ये पूरा आज जो है लहसुन की खेती में बताएँगे। लेकिन बने रहिए हमारे इस वीडियो में, क्योंकि आपको चंद मिनटों में जो है इन सब ग्यारह के ग्यारह जो बिंदु हैं इन पर पूरी चर्चा कर लेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं जलवायु की। जलवायु की बात करते हैं। सबसे पहले लहसुन की खेती में जलवायु एक इंपॉर्टेंट कारक है, क्योंकि विशेष रूप से लहसुन की खेती में वैसे तो जो है हर प्रकार के मौसम में इसकी खेती की जा सकती है, लेकिन विशेष ध्यान इतना ही देना पड़ता है कि जिस क्षेत्र में आप रहते हैं वहाँ पर ना तो अधिक गर्मी होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा ठंड पड़ने वाली होनी चाहिए। यानी कि ना तो वहाँ पर ज़्यादा ठंड वाला क्षेत्र होना चाहिए, ना ही गर्मी वाला क्षेत्र होना चाहिए। ऐसे क्षेत्र का अगर चयन करते हैं, ऐसे क्षेत्र से अगर आप लहसुन की खेती करते हैं तो आपका उत्पादन जो है अधिकतम बढ़ सकता है। हाँ, लेकिन जहाँ पर गर्मी ज़्यादा है या ठंड ज़्यादा है वहाँ पर भी आप लहसुन की खेती कर सकते हैं, लेकिन उतना उत्पादन, अधिकतम उत्पादन आप नहीं ले सकते हैं। तो जलवायु में विशेष रूप से ये ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं भूमि का चयन। भूमि का चयन कैसे करेंगे? देखो, भूमि के चयन में केवल एक ही चीज़ ध्यान देने की बात है, ये सभी प्रकार की मृदाओं में इसकी खेती की जा सकती है, लेकिन विशेष रूप से जो है जल भराव वाली जगह बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। जहाँ पर जल भराव वाली जगह है, जहाँ पर जल निकास की अच्छी व्यवस्था नहीं है, वहाँ पर इसकी खेती बिल्कुल ना करें, क्योंकि जल भराव से आपके लहसुन में विभिन्न प्रकार के फंगस जनित बीमारियां से जो है आपका फसल रोगग्रस्त हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में जो है जल भराव अगर उस क्षेत्र में है तो वहाँ पर आप जल निकास की अच्छी व्यवस्था कर लें।
लहसुन की उन्नतशील किस्में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लहसुन की उन्नतशील किस्में, कोई भी फसल क्यों ना हो, सबसे पहले बीज का चयन करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर बीज का चयन आपने अच्छा कर लिया, किस्म का चयन अच्छा कर लिया, तो आपका उत्पादन फाइनली जो है बढ़ने वाला है। उसी प्रकार जो है लहसुन की खेती में अगर आप जो भी आप जिस क्षेत्र में रहते हैं उन क्षेत्रों के लिए जो भी किस्में विकसित की गई है उन किस्मों का अगर बुआई करते हैं तो आपका जो है उत्पादन जो है फाइनली बढ़ने वाला है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। तो आप अच्छी किस्मों का चयन करें। मैं आप तीन चार ऐसी किस्में लाया हूँ जो पूरे कहीं भी किसी भी क्षेत्र में आप क्यों ना रहते हो वहाँ के लिए प्रयुक्त हैं, उपयुक्त किस्में हैं। मैं उन किस्मों पर बात करने वाला हूँ। विशेष रूप से जो है पंत लोहिया की बात करेंगे। सबसे पहले जो किसान उत्तरी मैदानी क्षेत्रों से आते हैं या उत्तराखंड के रहने वाले हैं, उत्तराखंड से हैं, वे किसान जो है पंत लोहिया किस्मों को बो सकते हैं, उसकी बुआई कर सकते हैं। ये एक बहुत ही उपयुक्त किस्म है उत्तरी मैदानी क्षेत्र और उत्तराखंड के लिए। विशेष रूप से जैसे नाम से विदित है पंत लोहिया, ये पंतनगर से विकसित की गई है। तो इसके कंद का भार कितना होता है? जो इनके कंद हैं उनके कंद का भार 20 से 22 ग्राम तक होता है। प्रत्येक कंद में 18 से 20 कलियां होती हैं, प्रत्येक कंद में 18 से 20 कलियां होती है। लेकिन इसका बुआई का जो उपयुक्त समय है अक्टूबर का प्रथम पखवाड़ा, अक्टूबर के प्रथम पखवाड़े में आप इसकी बुआई करें। वैरायटी में इस किस्म में अगर वैज्ञानिक तरीके से आप संतुलित मात्रा में खाद उर्वरक देते हैं तो प्रति एकड़ उत्पादन जो है 40 क्विंटल हो जाता है आसानी से। कितना? 40 क्विंटल उत्पादन आसानी से हो जाता है। टाइप 56, टाइप 56 यह किस्म विशेष रूप से पंजाब क्षेत्र के लिए उपयुक्त है। इसके कंद का भार 20 से 25 ग्राम होता है और लगभग 30 कलियां होती हैं। एक कंद में 30 कलियां तक होती है। उत्पादन इसका 45 से 50 क्विंटल प्रति एकड़ है। देखिए पंत लोहिया से इसका उत्पादन ज़्यादा है, लेकिन विशेष रूप से जो है पंजाब क्षेत्र के लिए उपयुक्त है। जो भी पंजाब क्षेत्र से हैं वे भी इस किस्म का चयन अवश्य करें, क्योंकि अगर उन्हें उत्पादन अगर अधिकतम लेना है तो टाइप 56 जो है इस किस्म का चयन करें। वैसे तो पंजाब के अलावा अन्य प्रदेशों में भी इसकी खेती की जा सकती है, लेकिन पंजाब में जो है इसकी जो जलवायु है, जो क्लाइमेट है, वहाँ के लिए ये उपयुक्त किस्में है। अब बात करते हैं एग्री फाउंड वाइट, जिसको बोलते हैं जी फोर्टी वन के नाम से भी जाना जाता है। यह किस्म गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, बिहार के लिए उपयुक्त किस्म है, लेकिन इसके अलावा अन्य राज्यों में भी इसकी खेती की जा सकती है आसानी से। लेकिन ये जो राज्य हैं गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, बिहार, ये जो हैं ये एक उपयुक्त जो है एक वहाँ के लिए जो है ये रिलीज़ की गई है। इन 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 प्रदेशों के लिए ये एग्री फाउंड वाइट जो है ज़्यादा उपयुक्त किस्म है, लेकिन जो है अच्छा उत्पादन देती है, अच्छा परफॉर्मेंस करती है वहाँ पर, अधिकतम उत्पादन आप किसान वहाँ पर ले सकता है। लेकिन इसके अलावा भी अन्य राज्यों में इसकी खेती एग्री फाउंड वाइट जी फोर्टी वन इसकी खेती कर सकते हैं और इसका उत्पादन 45 कुंटल प्रति एकड़ आसानी से हो जाता है। विशेष वाइट अगर आप इन राज्यों से हैं तो आप इस किस्म को अवश्य लगाएं। तो ये तीन किस्में मैंने बताई विशेष रूप से। इसके बाद बात करते हैं खाद, उर्वरक और जीवामृत, ये इंपॉर्टेंट है। फार्मर से क्या करते हैं, इतने पोषक तत्वों की आपूर्ति के लिए अगर उनके पास डेढ़ सौ से दो सौ कुंटल गोबर की कंपोस्ट खाद नहीं होती है तो उसकी जगह पर क्या करते हैं फार्मर, डीएपी, एनपीके जितने भी ये रासायनिक खाद उर्वरक आ रहे हैं मार्केट में, उनका जो है अंधाधुंध छिड़काव करते हैं अधिकतम उत्पादन लेने के लिए। ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको लहसुन की जो है लहसुन खुदाई के बाद तुरंत बेचना पड़ेगा, आप उसको भंडारित नहीं कर सकते हैं, उसकी भंडारित क्षमता खत्म हो जाती है। अगर आपको उसकी भंडारण क्षमता को बनाए रखना है तो उसमें रसायनों का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। खाद उर्वरक आप खेत में कैसे डालेंगे इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखो खाद उर्वरक जीवामृत, अब ये खेत में आप इसको कैसे इनको वहाँ पर कैसे अप्लाई करेंगे। देखो जब खेत की जुताई से पहले गोबर की कंपोस्ट खाद जरूरी नहीं आपके पास डेढ़ सौ से दो सौ कुंटल हो, मैंने उसकी जगह पर जो बता दिया आपको जीवामृत बता दिया, आप जीवामृत का छिड़काव कर सकते हैं आसानी से। आपको केवल दस किलो देसी गाय के गोबर से ये तैयार कर सकते हैं, मात्र एक एकड़ क्षेत्रफल के लिए पूरी आपूर्ति कर देगा आपका पोषक तत्वों की। ये गोबर की जितनी भी आपके पास सड़ी हुई कंपोस्ट खाद है उसमें आपको मिला लेना है दो चीज़ों को, सात सौ ग्राम चूना, सात सौ ग्राम ट्राइकोडर्मा विरिडी, अच्छी तरह मिलाकर जो है अपने खेत में जो है अपने जिस क्षेत्र में आप लहसुन की खेती कर रहे हैं वहाँ पर अप्लाई कर दो, वहाँ पर आप छिड़काव कर दीजिए। उसके बाद जो है उसके ऊपर से ये जो बना रखा आपने ये जीवामृत जो बनाया इसका भी जो है पानी के साथ उसको भी छिड़काव करें, यानी कि स्प्रे या छान कर आप स्प्रे के माध्यम से कर सकते हैं, या जो है अगर सिंचाई आप जो स्प्रिंकलर मेथड से जो है टैंक में डालकर इस खाद को जिस जहाँ भी आपका स्रोत है, पानी का जो सोर्स है, सिंचाई का जो सोर्स है, वहाँ पर जो है आप उसको टैंक में डालकर पानी के साथ पूरे खेत में दे दीजिए। गोबर की कंपोस्ट खाद उपलब्ध नहीं है तो आप फास्फोरस की आपूर्ति बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। और अगर आपने ये मेथड अपना लिया कि जो है जितने भी सत्रह अट्ठारह पोषक तत्व हैं जो आपके पौधों के वृद्धि और विकास के लिए सहायक हैं, उत्पादन बढ़ाने के लिए सहायक हैं, उन पोषक तत्वों की आपूर्ति ये जीवामृत आसानी से कर देता है। तो आप ये जीवामृत का प्रयोग अवश्य करिए लहसुन की खेती में। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं बीज बुआई। देखो बीज बुआई का जो उपयुक्त समय है वो दस अक्टूबर से बीस अक्टूबर के बीच में है। आप दस अक्टूबर से बीस अक्टूबर के बीच में लहसुन की बुआई कर दीजिए। लहसुन की बुआई कैसे करना है, आपको पंद्रह सेंटीमीटर लाइन से लाइन की दूरी होनी चाहिए, जैसे कि देख रहे हैं आप ये पंद्रह सेंटीमीटर लाइन से लाइन की दूरी होनी चाहिए और सात सेंटीमीटर बीज से बीज की दूरी रखें। जो बीज है उसकी दूरी सात सेंटीमीटर रखनी है और पंद्रह सेंटीमीटर लाइन की दूरी रखनी है। इस तरह से बुआई करनी है। और कब करेंगे, जो इसका उपयुक्त समय है, जब आप उपयुक्त समय में इसमें कर देते हैं, दस अक्टूबर से बीस अक्टूबर के बीच में कर देते हैं, तो आपका फाइनली जो है अच्छा उत्पादन आपको मिलने वाला है। और प्रति एकड़ कितना बीज लगेगा, आपको ढाई कुंटल कम से कम जो एवरेज है वो ढाई कुंटल प्रति एकड़ आपका बीज लगने वाला है। जो कलियां हैं वो ढाई कुंटल जो आपका लगने वाला है। तो सिंचाई कब करनी है, कब फर्स्ट सिंचाई कब करनी है, बीज बुआई के दो से तीन दिन के बाद। अगर आप इस समय जब सिंचाई कर देते हैं तो आपका उत्पादन अधिकतम बढ़ता है। ये सिंचाई बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो है पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में तीन सिंचाई करें, कम से कम तीन सिंचाई की जरूरत पड़ती है, तीन से चार सिंचाई की जरूरत पड़ती है। उसके बाद जो है पंद्रह पंद्रह दिन के बाद जो है तीन से चार सिंचाई की लहसुन की खेती में सिंचाई की जरूरत पड़ती है।
और रोग कीट नियंत्रण, रोग कीट नियंत्रण मैंने ये पहले बता दिया, ट्राइकोडर्मा विरिडी और चूना आपको जो 700-700 ग्राम अपने जो गोबर की कंपोस्ट खाद है उसमें अच्छी तरह मिलाकर खेत में अप्लाई कर देना है। कब? खेत की जुताई से पहले, खेत की जुताई से पहले आपको ये छिड़काव कर देना है, तो फंगस जनित बीमारियां आपके जो है खेत में आने वाली नहीं है। तो इसका रोग कीट नियंत्रण मैंने पहले ही बता दिया। और इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं खुदाई और भंडारण। खुदाई और भंडारण कब होगा? खुदाई का उपयुक्त समय फरवरी का प्रथम पखवाड़ा है कि 10 अक्टूबर से 20 अक्टूबर के बीच में आपकी बुआई कर देनी है और फरवरी फर्स्ट वीक में जो है खुदाई कर देनी है। ये जो है आपका उपयुक्त समय है। और आप जब इसको खुदाई करेंगे उसके बाद भंडारण जरूरी करना है। जब आप भंडारण इसको करेंगे 5 से 6 महीने तक भंडारित कैसे करेंगे सुरक्षित? आपका जिस क्षेत्र में जिस भी जिस जो भी आपका स्टोर है, ना तो ज़्यादा नमी होनी चाहिए और न ही ज़्यादा ड्राई होना चाहिए, यानी कि वहाँ का तापमान टेम्परेचर जो है क्या होना चाहिए, सामान्य होना चाहिए। और वहाँ पर जो है ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा ना तो कम होनी चाहिए नहीं तो ज़्यादा ड्राई होना चाहिए। तो ये बिल्कुल भी आपको विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है जब आप लहसुन की खेती को भंडारित करते हैं। अगर आपने उचित व्यवस्था कर दी लहसुन की भंडारण के लिए तो तब जाके आप जून जुलाई में उसका अच्छा मुनाफा ले सकते हैं, क्योंकि जून जुलाई में जो है मार्केट में जो है इसका रेट जो है 100 से 150 के बीच में आसानी से ये बिक जाता है। हार्वेस्टिंग के समय नहीं, भंडारण के समय आपको पूरा स्टेम सहित रखना है, केवल पत्तियों को कट करना है। कुछ फार्मर जो होते हैं इसको जो है स्टेम को पूरा कट करके उसको रख देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आप बात करते हैं लहसुन की खेती में एक एकड़ भूमि में कितनी इनकम जनरेट कर सकते हैं। देखो प्रति एकड़ औसत उत्पादन कितना हो जाता है, 30 कुंटल। वैसे तो जो है आजकल की जो वेराइटीज़ हैं अलग अलग नई नई किस्म अधिक उत्पादन देने वाली, अगर आपने जो है सही तरीके से आपने सुव्यवस्थित तरीके से अच्छा मैनेजमेंट करके और तकनीकी यानी कि वैज्ञानिक तरीके से लहसुन की खेती कर दी, जो भी मैंने आपको बिंदु इन बिंदु पर चर्चा करी उन बिंदुओं के हिसाब से जो है आप उनको फॉलो किया तो आपको 30 कुंटल नहीं आपको 40 से 50 कुंटल के बीच में जो है आपको उत्पादन मिलने वाला। लेकिन 30 कुंटल मैंने मिनिमम एवरेज रखा हुआ है। औसत बाजार भाव 100 रुपये किलो, देखो 100 रुपये किलो आसानी से मिल जाता है। और वैसे तो पिछली बार जो है 150 रुपये किलो के बीच में जो है लहसुन का रेट भाव जो है वो गया था। और इस हिसाब से अगर 100 रुपये मिनिमम मैंने में जो एवरेज रखा है, ये 30 कुंटल अगर आप उत्पादन लेते हैं प्रति एकड़ तो 3 लाख रुपए आपके कहीं नहीं गए। 3 लाख रुपए आप आसानी से प्रति एकड़ कमा सकते हैं।